अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे shikampuri kebab। Shikampuri kebab shami कबाबों से मिलते जुलते हैं, लेकिन कुछ ऐसे इसमें डिफरेंसेस होते हैं जो कि इनको shami kabab ना बनाकर shikampuri kebab बना देते हैं। लेकिन वो डिफरेंसेस हैं क्या जिसकी वजह से ये shami kabab से अलग हो जाते हैं और टेस्ट भी इसका कई गुना बढ़ जाता है। तो चलिए देख लेते हैं रेसिपी। तो इन कबाबों को बनाने के लिए आधा किलोग्राम मैंने मटन का मीट लिया हुआ है, बोनलेस लिया मैंने। आप चाहें तो कीमा भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसको अपनी पसंद के किसी भी मीट में बना सकते हैं, जैसे कि चिकन वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं। अब ये थ्री बाय फोर कप यानी कि 150 ग्राम चने की दाल है। आधे घंटे के लिए मैंने इसको भिगो दिया था। अब इसका पानी ड्रेन करके ये दाल भी हम मीट के साथ ऐड कर देंगे। प्रेशर कुकर में मैंने दोनों चीज़ें ऐड कर दी हैं। अब मसाले शामिल कर देंगे इसमें। तो 1 टीस्पून और वन बाय फोर टी स्पून मैंने नमक डाला है, आप टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। और लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे 1 टीस्पून और कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे 1 टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, 1 टीस्पून भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, 1 टीस्पून चाट मसाले का पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर और 1 टीस्पून garam masala का पाउडर इसमें डालेंगे। अब 2 टेबल स्पून इसमें तेल डालेंगे, कोई सा भी तेल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब जाएगी इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज, इसको रफली चॉप करके डाल देंगे और साथ में 1 टेबल स्पून भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हरा धनिया और पुदीना डाल देंगे एक एक मुट्ठी और 2 से 3 हरी मिर्च डाल देंगे, या फिर टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हैं जितना तीखा आप पसंद करते हैं। थ्री बाय फोर कप यानी कि दो सौ एम एल के करीब पानी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि जो मीट है वो भी अपना पानी छोड़ता है। अब हम इसमें प्रेशर कुकर की लिड लगा देंगे। हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसको 20 मिनट के लिए पकाएंगे। अगर आपने चिकन यूज़ किया है तो 10 से 12 मिनट में आपका चिकन गल जाएगा। इस दरमियान हम एक मिक्सी का जार लेंगे, इसमें 4 टेबल स्पून सूखे हुए नारियल का पाउडर यानी कि dessicated coconut डालेंगे। अगर आपके पास dessicated coconut नहीं है तो फिर आप सूखा हुआ नारियल भी यूज़ कर सकते हैं, चॉप करके इस टाइम डाल लीजिएगा। अब ये 8-10 काजू और 8-10 बादाम है, ये भी इसमें चले जाएंगे। ये कुछ ऐसे Ingredients होते हैं जो कि shami kabab और shikampuri kebab को आपस में एक दूसरे से अलग बनाते हैं। तो इनको ग्राइंड कर लेते हैं। तो हम इसको हल्का सा दरदरा सा पीसेंगे। तो इस तरह से हमारा मिक्सचर रेडी है ड्राई फ्रूट्स का। 1 टीस्पून इसमें खसखस भी डाल देंगे, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। और ये सारे ड्राई फ्रूट्स आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, नहीं डालेंगे तो इसके बा-, बावजूद भी जो हमारे shikampuri है ना बहुत अच्छे बनते हैं, लेकिन ये ड्राई फ्रूट्स इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इधर आ जाते हैं हम कबाबों के मिक्सचर की तरफ। प्रेशर जब खुद से निकल जाएगा हम इसके लिड खोलेंगे और हाई फ्लेम करके जो भी आपको एक्स्ट्रा पानी दिख रहा है ना इसको हाई फ्लेम पर ड्राई कर लेंगे। इसी दरमियान इसमें 1 टीस्पून डालेंगे मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर का पाउडर। अगर अमचूर पाउडर नहीं है तो फिर आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। अब हाई फ्लेम पर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है इसको ड्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको एक टिप देती चलूँ, अगर आपका मिक्सचर आपको ऐसा लगता है थोड़ा ज़्यादा गीला हो गया है और हैंडल नहीं हो रहा है तो आप इसमें 1 से 2 ब्रेड के स्लाइसेस मिक्सी में ग्राइंड करके डाल दीजिएगा। आपका जो मसाला है ना एकदम परफेक्ट उसमें आ जाएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पर मैंने इसका पानी ड्राई कर लिया है और अब हमें इस मिक्सचर को थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हमें इसको ग्राइंड करना है। जब तक मिक्सचर ठंडा हो रहा है हम शिकमपुरी कबाबों के अंदर भरने के लिए एक फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो ये एक लार्ज प्याज है, हरा धनिया और पुदीना है और हरी मिर्च है। ये हम एक बोल में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे गाढ़ा दही। तो ये 150 ग्राम दही था जिसको आधे घंटे के लिए मैंने छन्नी के ऊपर रख दिया था, जिससे कि इसका सारा पानी जो है वो निकल गया। आप चाहें तो इसमें 2-3 टेबल स्पून फ्रेश क्रीम या फिर दूध की मलाई भी डाल सकते हैं। अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स पीसे थे वो हम इसमें 2 से 3 टेबल स्पून डाल देंगे, बाकी हमें सारे बचा लेना है, वो हम कीमे में मिक्स करेंगे। अब ये वन बाय फोर टी स्पून मैंने इसमें नमक डाला है और वन बाय फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाला है। अच्छी तरह से हम इसको मिला देंगे। तो ये वो ख़ास फिलिंग है जो कि हमारे शिकमपुरी कबाबों के अंदर फिल की जाती है, जिसकी वजह से शिकमपुरी जो कबाब होते हैं ना, मुंह में जाकर बिल्कुल घुल से जाते हैं, माउथ मेल्टिंग कबाब बनकर तैयार होते हैं। अब जल्दी से हम कबाबों को पीस लेते हैं क्योंकि मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका है। तो एक फूड प्रोसेसर या फिर मिक्सी के जार में इसको ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमारे कबाब का मिक्सचर पिस चुका है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स पीसे थे वो हम इसमें डाल देंगे। इन्हीं ड्राई फ्रूट्स में से 2 टेबल स्पून मैंने फिलिंग में डाले हैं, तो फिलिंग में भी आप डाल लेंगे तो टेस्ट बढ़ जाता है। और एक अंडा इसमें शामिल कर देंगे बाइंडिंग के लिए। अंडा यूज़ नहीं करते हैं तो 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डाल लीजिएगा। अच्छी तरह से इन सभी Ingredients को मिला देंगे और अब हाथों पर थोड़ा सा तेल अप्लाई करके हमें शिकमपुरी कबाबों का शेप दे देना है। तो नॉर्मल इसको कबाब का शेप देंगे, हाथ से थोड़ा फ्लैट कर देंगे क्योंकि बीच में हमें फिलिंग भरनी है। और 1 टेबल स्पून के करीब फिलिंग लेंगे, इसके सेंटर में हम इसको भर देंगे और इसको फोल्ड कर देंगे इस तरह से, एकदम अच्छे से फोल्ड करेंगे जिससे कि फिलिंग बाहर ना आए। तो इस तरह से हमारा shikampuri kebab बनकर तैयार है। और बाकी के कबाब हमें इसी तरह से बना लेने हैं। और चलिए अब इनको हम फ्राई कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर तेल गरम कर लेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम डालेंगे इसके अंदर कबाब। और मीडियम फ्लेम पर ही हमें इनको फ्राई करना है। गैस की फ्लेम को लो नहीं करेंगे क्योंकि लो करेंगे तो कबाब अक्सर जो है तेल सोख लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और 3 से 4 मिनट लगेंगे एक अच्छा सा कलर आने में हमारे कबाबों में। तो बस दोनों तरफ से साइड्स को टर्न करते हुए फ्राई कर लेते हैं जब तक परफेक्टली गोल्डन और क्रिस्प नहीं हो जाते हैं। shikampuri kebab जो नॉर्मल कबाबों से थोड़े से बड़े बनते हैं क्योंकि इसके अंदर फिलिंग भरनी होती है तो थोड़ा सा मिक्सचर ज़्यादा लिया जाता है। और इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त हमारे shikampuri kebab बनकर तैयार हैं, जो कि मुंह में घुल जाने वाले कबाब होते हैं क्योंकि इसके अंदर जो फिलिंग है ना, जब आप इसको खाएंगे तो वो आपको एक अलग ही एहसास देगी। और नॉर्मल shami kabab से ये काफ़ी डिफरेंट हो जाते हैं इस फिलिंग और ड्राई फ्रूट्स की वजह से। और आप देख सकते हैं फिलिंग भी कितनी ज़बरदस्त लग रही है, बहुत ही मज़े के कबाब बनते हैं। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।